तो आज इस वीडियो के अंतर्गत देखिए, आज हम Class 10th subject science, ठीक है, अध्याय एक, रासायनिक अभिक्रियाएं एवं समीकरण से प्रश्न पढ़ने वाले हैं। इम्पोर्टेंट कि रासायनिक अभिक्रियाएं किसे कहते हैं, उदाहरण सहित समझाइए, ठीक है। इसके साथ में बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पढ़ने वाले हैं और भी हम कि निम्नलिखित में कौन सा भौतिक परिवर्तन तथा कौन सा रासायनिक परिवर्तन है, ठीक है। यह प्रश्न आपसे दो नंबर में या ऑब्जेक्ट के रूप में पूछा जा सकता है कि बताइए कि जो बर्फ का पिघल कर जल बनना, ये कौन सा परिवर्तन है, ठीक है। इस तरह से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो आपको बताना है कि बर्फ का पिघल कर जल बनना कौन सा परिवर्तन है, तो ये है आपका भौतिक परिवर्तन, ठीक है। आपने यदि भौतिक परिवर्तन और रासायनिक परिवर्तन की परिभाषा यदि पढ़ी होगी, वीडियो देखा होगा, तो आपको ये प्रश्न ऑटोमेटिकली आप इसको सोल्व कर लेंगे, ठीक है। मुझे बताने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी कि कौन सा इसमें भौतिक परिवर्तन है और कौन सा रासायनिक परिवर्तन, ठीक है। चलिए दूसरा देखते हैं, नमक का पानी में घुलना, बताइए कौन सा परिवर्तन है, भौतिक है कि रासायनिक है, ठीक है। एक बात मैंने भौतिक परिवर्तन और रासायनिक परिवर्तन में आपको नोट कराई थी कि भौतिक परिवर्तन में अन्य पदार्थ नहीं बनता, कोई सा पदार्थ नया नहीं बनता है, ठीक है। भौतिक परिवर्तन में नया पदार्थ नहीं बनता है, ठीक है। लेकिन रासायनिक परिवर्तन में नया पदार्थ बनता है, जैसे कि दूध से दही का बनना, ठीक है, दूध से क्या बना, दही। लेकिन यहाँ पर देखिए बर्फ का पिघलकर जल बनना, बर्फ पिघल कर जल बना, क्या दूसरा पदार्थ इसमें नया बना? क्योंकि हम देखिए बर्फ पिघल कर जल बना, वापस हम जल से बर्फ बना सकते हैं, ठीक है। उसको टेम्परेचर देंगे, ठीक है, तो वहाँ जल बन जाएगा, और उसको जल को हम ज़्यादा टेम्परेचर देंगे, ठीक है, वापस में बर्फ बन जाएगा। क्या नया पदार्थ इसमें बना? नहीं बना, ठीक है। तो भौतिक परिवर्तन में नया पदार्थ नहीं बनता है, ठीक है। तो आप इनको ऑटोमेटिकली ही सोल्व कर सकते हैं। तो चलिए पहले हम देखते हैं रासायनिक परि सॉरी रासायनिक अभिक्रियाएं किसे कहते हैं। रासायनिक अभिक्रिया में क्या होता है, एक नए पदार्थ से, ठीक है, जो नए पदार्थ होते हैं, नए पदार्थ, नए पदार्थ नए गुणधर्म के साथ, गुणधर्म यानी कि गुण, गुण उसकी क्षमता के साथ, ठीक है। तो नए पदार्थ नए गुणधर्म के साथ, ठीक है, के साथ बनते हैं, बनते हैं, उसे हम क्या कहते हैं? रासायनिक अभिक्रिया। ठीक है, इसमें क्या रहेगा? नए पदार्थ नए गुणधर्म के साथ बनते हैं, जैसे कि दूध। ठीक है, दूध से दही बनना। ठीक है, अब जो दूध का कार्य है वहाँ अलग है और दही का जो कार्य है वहाँ अलग है। देखिए, दूध क्या करता है, जब हम कोई व्यक्ति दूध पीते हैं, छोटे-छोटे बच्चे भी दूध पीते हैं, ठीक है, लेकिन इसका सही मतलब नहीं पता है कि जो दूध है ये दूध गैस बनाता है, दूध से क्या बनती है? गैस बनती है। ठीक है, तो इसके गुणधर्म अलग हो गए दूध के, और दही क्या करता है? गैस को खत्म करता है। ठीक है, तो इसके गुणधर्म अलग हुए। ठीक है, दूध से दही का बनना, तो दूध के गुणधर्म अलग है और दही का गुण अलग है। दूध का गुण क्या है कि यह गैस बनाता है, दही का गुण क्या है कि यह गैस को खत्म करता है। ठीक है, जैसे एच टू, एच टू, ठीक है, एच टू गैस, ये बहुत ही ज्वलनशील गैस है। ज्वलनशील गैस, ज्वलनशील यानी कि ये आग पकड़ती है। ठीक है, आग पकड़ती है। ठीक है, इसने इससे क्रिया की, ऑक्सीजन के साथ क्रिया की, तो क्या बनेगा? H two O. H two O क्या है? जल है। ठीक है, जल है, तो इस ये आग पकड़ता है और ये आग को बुझाता है। ठीक है, तो इसके गुणधर्म अलग हो गए और इसके गुणधर्म अलग हो गए। तो नया पदार्थ के ये नया पदार्थ नए गुणधर्म के साथ बनता है, यानी कि नए इसी पदार्थ के गुण, इसी पदार्थ, ठीक है, ये जो पदार्थ है एच टू, इसका क्या कार्य है कि यह बहुत ही ज्वलनशील पदार्थ है जो, जो कि आग पकड़ता है। ठीक है, इससे ही क्या बना है? नया पदार्थ बना, लेकिन नए गुणधर्म के साथ बना है। एच टू ओ जल बना, जल का, का कार्य अलग है, यहाँ आग को बुझाता है। ठीक है, अब आपको परिभाषा समझ में आ गई कि नए पदार्थ नए गुणधर्म के साथ बनते हैं, उसे हम रासायनिक अभिक्रिया कहेंगे।
ठीक है, तो चलिए यहाँ से आप इसकी परिभाषा नोट कीजिएगा। ठीक है, ये नोट्स में से कि वे अभिक्रियाएं जिसमें नए पदार्थ नए गुणधर्म के साथ बनते हैं उसे रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। किसे कहते हैं रासायनिक अभिक्रिया? कि वे अभिक्रियाएं जिसमें नए पदार्थ नए गुणधर्म के साथ बनते हैं उसे हम रासायनिक अभिक्रियाएं कहते हैं। ठीक है, और यह उदाहरण दूध से दही बनना और अगला है भोजन पकाना। ठीक है, चलिए अब हम मेन क्वेश्चन पे आते हैं। ये भी बहुत ही इम्पोर्टेंट था और ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए एक बात यहाँ पर मैं आपकी क्लियर कर दूँ कि जो भौतिक परिवर्तन है इसमें नए पदार्थ नहीं बनते हैं और रासायनिक परिवर्तन में नए पदार्थ बनते हैं। ठीक है, इससे ही आप पहचान कर लेना कि कौन सा भौतिक परिवर्तन है और कौन सा रासायनिक परिवर्तन है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। खोखले पानी में जल वाष्प बनना। खोखले पानी में जल वाष्प बनना। देखिए पानी तो वही है पर लेकिन क्या बन गया है, जल वाष्प बन गया। इससे एक नया पदार्थ बना नहीं बना। ठीक है, वही का वही है, क्योंकि पानी खोखले पानी पानी में जल वाष्प बनना, वो पानी बादल में गया, ठीक है, वाष्प बन के चला गया, वापिस पानी बनकर गिर गया नीचे। ठीक है, तो ये एक भौतिक, ये रासायनिक परिवर्तन नहीं, ये कौन सा परिवर्तन है, भौतिक परिवर्तन। ठीक है, बर्फ का पिघलकर जल बनना। अब देखिए बर्फ का पिघलकर जल बनना, बर्फ देखिए बर्फ को हम सही टेम्परेचर पे पिघलाएंगे तो वहाँ पर क्या बनेगा, जल बन जाएगा। और वापस से हम क्या करेंगे, उस जल को उसी टेम्परेचर के हिसाब से रखेंगे तो वापस बर्फ बन जाएगा। कुछ नया पदार्थ बना नहीं बना। ठीक है, जैसे कि फ्रिज में, फ्रिज में हमने पानी था, पानी रख दिया फ्रिज में और टेम्परेचर दिया, उसकी चाल बढ़ाई तो क्या बन गया, बर्फ बन गई। जैसे हम वापस फ्रिज से निकालेंगे और उसको धूप में लाएंगे थोड़ी देर तो वह पिघल जाएगा, वापस जल बन जाएगा। और पछी वापस हम उस जल को वापस फ्रिज में रखेंगे, वापस क्या बन जाएगा, बर्फ बन जाएगा। ठीक है, तो एक नया पदार्थ बना नहीं बना, तो ये ऑटोमेटिकली भौतिक परिवर्तन है। ठीक है, जिसमें नए पदार्थ नहीं बनते। नमक का पानी में घुलना, ये प्रैक्टिकली करा है हमने।
आप नमक को पानी में घुलाएंगे तो कुछ भी परिवर्तन नहीं होगा, कुछ सॉरी परिवर्तन होगा लेकिन एक नया पदार्थ नहीं बनेगा। परिवर्तन ऐसा होगा कि नमक पूरी तरह से उसमें घुल जाएगा और अपना जो खारापन है उसमें पानी में छोड़ देगा, ठीक है, लेकिन एक नया पदार्थ नहीं बनेगा। इसे कहते हैं हम भौतिक परिवर्तन, ठीक है। पेट्रोल का वाष्पीकरण, ये भी एक भौतिक परिवर्तन है, ठीक है। एलपीजी का दहन, ये रासायनिक परिवर्तन है। किसी लोहे की छड़ को रक्त का तृप्त करना, ठीक है। इसके बाद में हमारा सातवां है दूध का दही जमना, दूध से दही का जमना, ये भी एक भौतिक परिवर्तन है, क्योंकि ये जो क्रिया है ये आपकी अभी जो मैंने बताया रासायनिक अभिक्रिया है, क्योंकि दूध से दही का जमना, दूध के गुणधर्म, दूध के नए गुणधर्म बने, ठीक है, दही में, तो नए पदार्थ नए गुणधर्म के साथ बनते हैं, उसे हम क्या कहेंगे, रासायनिक अभिक्रिया कहेंगे, ठीक है। इसके बाद में अगला ठोस अमोनियम क्लोराइड का उरुपालन, ठीक है। तो ये तो आपका बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें से एक या दो ऑब्जेक्ट के रूप में आपसे हंड्रेड परसेंट पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आप इस स्ट्रक्चर को ज़रूर कंप्लीट करेगा, ठीक है। ये तो आप यहाँ से इस प्रश्न का स्क्रीनशॉट लें, चलिए यहाँ से, ठीक है। चलिए इसके बाद में है हमारा अगला क्वेश्चन, ये रासायनिक अभिक्रिया है, ठीक है, रासायनिक अभिक्रिया और उसका उदाहरण, ठीक है। तो चलिए ये तो आपका अध्याय एक का।